स्वागत है दोस्तों आप सबका आज की इस धमाकेदार video में। इस video में हम बात करने वाले हैं nep vs sin के क्रिकेट मैच की Dream11 Team Prediction के बारे में। सो दोस्तों फैंटेसी टीम का सुझाव मैं आपको देने वाला हूँ। पहला मैच ही होने वाला है, कौन से 11 प्लेयर आपको अपनी टीम में लेने, बेस्ट विनिंग टीम कैसे बनेगी, पिच रिपोर्ट कैसी है, सब कुछ आपको डिटेल में पता चलेगा। आठ बज के पैंतालीस मिनट में ये मैच आज शुरू होने वाला है। सो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं इस इंटरेस्टिंग video की। सो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो, आईसीसी विश्व कप टी ट्वेंटी एशिया क्वालिफायर 2023 का पहला मैच है ये, जो नेपाल और सिंगापुर के बीच में होने वाला है। और ये Tribhuvan university international cricket ground Kirtipur में खेला जाएगा मैच। यहाँ पे मैच की पूरी डिटेल आपके सामने है। नेपाल वर्सेस सिंगापुर पहला मैच है ये। आज की डेट में आठ बज के पैंतालीस मिनट में ये मैच शुरू होगा। Tribhuvan university international cricket ground Kirtipur में ये मैच होने वाला है। पूर्व अवलोकन अगर अपन देखें तो सिंगापुर इस सीजन का पहला मैच खेल रही है। सिंगापुर ने अपने पिछले पांच मैचों में तीन मैच जीते, दो मैच हारे हैं। नेपाल भी अपना पहला मैच खेल रही है और पांच मैचों में चार मैच जीते, एक मैच हारे हैं। सो यहाँ पे अगर अपन देखें पिच रिपोर्ट तो आप देखिए नेपाल वर्सेज सिन यानी कि सिंगापुर की पिच रिपोर्ट अगर अपन देखें, Tribhuvan university international cricket ground Kirtipur में ट्रैक काफी संतुलित है, जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को ही मदद मिलेगी। पिछले पांच मैचों में इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर 190 रन है। इस मैदान पर पेसर्स यानी कि तेज गेंदबाज ज्यादा सफल रहे हैं। आपको भी अपनी टीम में ज्यादा से ज्यादा तेज गेंदबाज रखने हैं अगर आप ड्रीम इलेवन पे टीम बना के जीतना चाहते हो तो। अभी इन दोनों टीमों के बीच में सीधे मुकाबलों की बात करें तो दो टीमों के बीच खेले गए दो मैचों में नेपाल ने एक और सिंगापुर ने एक मैच जीता है। नेपाल के ऑलराउंडर ने अपनी टीम के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक बनाए, जबकि बल्लेबाजों ने सिंगापुर के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक बनाए। अब यहाँ पे तीन बल्लेबाज विकेटकीपर मैं आपको दिखा देता हूँ जो कि काफी बढ़िया रह सकते हैं। अनीस पराम, इन्होंने तीन मैच खेले हैं और 83 रन बनाए यानी कि तिरासी रन बनाए, पांच विकेट भी इन्होंने लिए। सेकंड जो बल्लेबाज विकेटकीपर है वो है रोहित पौडेल, इन्होंने पांच मैच खेले हैं, एक सौ बावन रन बनाए हैं। थर्ड जो बल्लेबाज विकेटकीपर है वो है आसिफ शेख, इन्होंने पांच मैच खेल के एक सौ चौपन रन बनाए। अब बात करते हैं तीन बढ़िया गेंदबाजों के बारे में जो कि आप अपनी टीम में ले सकते हैं और आपको ये हाँ, मैच जितवा भी सकते हैं। सो पहला गेंदबाज है अविनाश बोहरा, इन्होंने चार मैच खेले और सात विकेट ले चुके हैं ये अब तक। सेकंड जो बॉल हाँ, बॉलर है या गेंदबाज है वो है संदीप लमिछाने, इन्होंने चार मैच खेले और चार विकेट इन्होंने निकाले हैं। थर्ड जो खिलाड़ी है वो है अनाथा कृष्णा, इन्होंने तीन मैच खेले और तीन विकेट इन्होंने निकाल दिए।
अब बात करते हैं यहाँ पे तीन बढ़िया ऑलराउंडर खिलाड़ियों की, जो कि आप अपनी ड्रीम इलेवन टीम में लेके बढ़िया परफॉर्मेंस जो है एक्सपेक्ट कर सकते हैं। पहला खिलाड़ी है करण केसी, इन्होंने चार मैच खेले, तेईस रन बनाए और सात विकेट लिए। दूसरा खिलाड़ी है कुशल मल्ला, इन्होंने तीन मैच खेले, 93 रन बनाए और एक विकेट लिया। तीसरा है जनक प्रकाश, इन्होंने तीन मैच खेले, 64 रन बनाए और एक विकेट इन्होंने भी लिया है। सो, इस सब के अलावा अगर अपन यहाँ पे कप्तान और उपकप्तान का सुझाव देखें तो पांच खिलाड़ी हमारे सामने शो हो रहे हैं, जिसमें करण केसी, अनम पराम, अनीस पराम, रोहित पौडेल, कौशल मल्ला एंड अविनाश बोरा, ये पांच खिलाड़ी है। अब इनमें से कप्तान के तौर पे जो आपको लेना चाहिए वो आई थिंक रोहित पौडेल है। इसके अलावा आप चाहे तो ऑलराउंडर की तरफ जा सकते हो, जिनमें आपके सामने जो बढ़िया ऑप्शन अवेलेबल है उसमें अनीस पराम एक one of the best option है। अब बात करते हैं यहाँ पे इन दोनों टीमों के स्क्वाड की, तो स्क्वाड हमारे सामने करंटली अवेलेबल नहीं है। अभी मैं एक फैंटेसी टीम आपको बता देता हूँ, बनी बनाई टीम है, आप इसको ट्राई कर सकते हो, जिसमें विकेट कीपर के तौर पे आपको मनप्रीत सिंह को लेना है, बल्लेबाज के तौर पे आपको अनीस पराम, रोहित पौडेल एंड सुंदीप जोरा को लेना है। ऑलराउंडर के तौर पे कुशल मल्ला, जनक प्रकाश और दीपेंद्र सिंह एरी को आप ले सकते हो। गेंदबाज के तौर पे आपको करण केसी, अविनाश बोहरा, संदीप लमीछाने और ललित राजवंशी को लेना है। और कप्तान आपको बनाना है अविनाश बोहरा को, उपकप्तान आप अनीस पराम को बना सकते हैं। सो, ये पूरा फैंटेसी टीम का एनालिसिस था जो हमने इस वीडियो के दौरान किया। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है, साथ ही ये फैंटेसी टीम आपको पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। साथ ही हर एक क्रिकेट फैंटेसी मैच के अपडेट के लिए इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें। हमने ऑनलाइन अर्निंग के ऊपर भी 500 के अबव वीडियो बनाए हुए हैं, तो आप उन्हें भी चेकआउट जरूर कर सकते हैं। Thanks for watching friend.